नमस्कार, आप देख रहे हैं घमासान डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ दीक्षा भानुप्रिया। एक गांव ऐसा भी है जहां शव यात्रा को रोककर इंतजार करना पड़ता है। दरअसल यहां का शमशान नदी के उस पार होने से शव यात्रा को बहती नदी के बीच से गुजरना पड़ता है। अगर नदी में पानी ज्यादा है तो फिर पानी उतरने के लिए घंटों इंतजार करना पड़ता है। इतना ही नहीं, शव यात्रा में शामिल रिश्तेदार कई बार नदी पार करते समय फिसल भी जाते हैं। कई लोग बहते बहते भी बचे हैं। बावजूद इसके लोगों को मजबूरी में नदी पार करना पड़ती है। ये तस्वीर है बड़वानी जिले के बलवाड़ी की।
बहुत परेशानियों का सामना करके शमशान तक हमको डेड बॉडी पहुंचाना पड़ती है, विशेषकर बरसात के दिनों में।
अगर पानी ज़्यादा होता फिर क्या करते हैं?
कई घंटों तक रास्ता देखना पड़ता है हमको, पानी को नीचे उतरने देना पड़ता है, क्योंकि एक एकमात्र रास्ता है शमशान भूमि को गांव से जो जोड़ता है।
तो फिर इससे तो हादसे भी होंगे कई बार।
बहुत बार डेड बॉडी नीचे भी पानी में भी गिर जाती है, परेशानियों का बहुत ही सामना करना पड़ता है।
इनकी आज मृत्यु हो चुकी है।
दुर्गे जी, नदी में से लेके आए शव यात्रा को, क्या वजह है इसकी?
इसकी वजह ये है सर कि जैसे पुलिया जो है ये क्षतिग्रस्त हो चुका है और आज हमको मतलब इतनी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है।
हम्म
जो डेड बॉडी को हमने मतलब बीस पच्चीस लोगों की मदद से रेलिंग बना के वो डेड बॉडी को बाहर निकाला हमने पानी से।
हम्म हम्म
बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ा इसमें।
ये पुलिया कैसे क्षतिग्रस्त हो गया?
ये पुलिया जो है ये मतलब दस पंद्रह साल हो चुके हैं इसमें। ये पुलिया का जो पानी है, मतलब जो बरसात का पानी ज़्यादा हो जाता है, इसी के कारण ये बह चुका है।
हम्म हर बार बह जाता है, हर बार रिपेयर होता,
हर हर बार रिपेयर करते हैं और हर बार बह जाता है ये।
सभी लोग ऐसे आते हैं।
सभी लोग इसी तरह से आते हैं, मतलब जो भी शमशान घाट पे आए इसी तरह से आता है।
ज़्यादा पानी होता फिर क्या होता है?
ज़्यादा पानी होता है तो बस वही सामना करना पड़ता है, दस बारह लोगों के, तेरह को बुलाना पड़ते हैं। मतलब जैसे जो तैरता है उनको सभी को बुलाना पड़ता है, वो उसी तरह से डेड बॉडी यहाँ से निकलती है।
बलवाड़ी में शमशान घाट का जो पुलिया है उसका अप्रोच रोड बह गई है। लोगों को अर्थी लेकर पानी में जाना पड़ता है नदी किनारे।
उसकी स्वीकृति हमको मिल गई है, हमने पी डब्ल्यू डी से सैंक्शन करा दिया। वो दूधखड़ा से वरला मार्ग पे है, पूरा पूर्व मार्ग है, उस पर पुलिया कम रोड दोनों सैंक्शन करवा लिया हम लोगों ने और बहुत जल्दी हम लोग उसका आधारशिला भी रखेंगे। हम
अभी लोग नदी में से अर्थी लेकर जाते हैं और अंतिम संस्कार करते हैं।
उसको बना ही रहे, पुलिया बना बना ही देंगे हम लोग और उसकी व्यवस्था भी करेंगे। वो तत्कालीन व्यवस्था के लिए पंचायत लोग से करवाते हैं हम लोग, लेकिन पुलिया बनाना अति आवश्यक है। उस रोड बन जाने से हमारे जितने भी महाराष्ट्र की रोडें बसें जो है रोडवेज, वो उस पार रुक जाती है। ये पुलिया बन जाने से भी बलवाड़ी में मतलब थोड़ी रौनकता भी आ जाएगी और उसको कार्य बढ़िया हो जाएगा, तो जिससे वहाँ के आवागमन के लिए लोगों को मतलब असुविधा है जो सुविधा युक्त हो जाएगी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.